आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त होने वाले तीन जीवाणुओं के नाम लिखिए और व्यापारिक स्तर पर जैविक खाद के दो नाम लिखिए। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। तो जो जैविक खाद होती है, क्या होती है? जो जैविक खाद होती है वह किससे प्राप्त होती है हमें? वह जीवों से तथा कह सकते हैं कि पशु व जो पौधे रहते हैं, उन पौधे के जो अपशिष्ट रहते हैं, अपशिष्ट, उनसे हमें जैविक खाद प्राप्त होती है, ठीक है। और यह जो जैविक खाद होती है उसको क्या किया जाता है? उसको प्राकृतिक रूप से तैयार किया जाता है, प्राकृतिक रूप से तैयार किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है? इसमें खर्च भी कम लगता है और इससे मृदा की जो उर्वरा शक्ति रहती है वह भी बनी रहती है, ठीक है। तो उसमें कौन-कौन से जो जीवाणु रहते हैं जो प्रयोग किया जाता है, जैसे कि राइजोबियम जो जीवाणु खाद में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे कि जो राइजोबियम रहते हैं वह, ठीक है, तथा एजेटोबैक्टर, एजेटोबैक्टर, एजेटोबैक्टर का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तथा जो दूसरे वाले जो होते हैं जैसे कि ecto, ecto mycorrhiza, ecto mycorrhiza रहता है, उसका भी प्रयोग किया जाता है। तथा जो नील हरी, नीली हरी शैवाल रहती है उसका भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तथा नीली हरी जो अनोला रहता है उसका भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसी प्रकार जैसे कि एस्परजिलस रहता है तथा जो एजोस्पाइरिलम रहता है उनका भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब हमसे पूछा गया है कि कौन-कौन सी खाद प्रयोग की जाती है जैविक के रूप में, ठीक है। तो कौन-कौन सी प्रयोग की जाती है, जैसे कि कंपोस्ट खाद प्रयोग करी जाती है, ठीक है, वर्मी कंपोस्ट प्रयोग करी जाती है, ठीक है, तथा हरी खाद का प्रयोग किया जाता है और गोबर खाद का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो यह उत्तर हमारा यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।